हे गाइस, आज के इस video में हम बात करेंगे smartphone Dead के बारे में। यानी हमारा जो smartphone होता है वो चलते चलते एकदम से डेड क्यों हो जाता है और हमारे smartphone का डेड होने का जो वजह है, जो प्रॉब्लम है, जो solution है, उसके बारे में इस video में मैं आपको अच्छे से बताऊंगा। तो आप अगर एक नॉर्मल व्यूअर हो, नॉर्मल एक smartphone यूजर हो, तो आपके लिए ये जो video है ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है। आप अगर एक रिपेयरिंग करते हो smartphone का तो ये जो video है ये आपको बहुत हेल्प करेगा आपके रिपेयरिंग में। तो मेक श्योर इस video को एंड तक देखते रहना और हाँ, चैनल पर नए आए हो तो चैनल को Subscribe करके ही जाना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस इंटरेस्टिंग video को। गाइस, हमारा जो smartphone होता है वो एक इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट होता है और उसका डेड होने का जो है तीन चार प्रॉब्लम होता है जिन वजह से जो smartphone है वो डेड हो जाता है। यहाँ पे सबसे पहला जो प्रॉब्लम है वो है Software से रिलेटेड प्रॉब्लम। यहाँ पे आप अपने फ़ोन को चला रहे हो, आराम से उसे चला रहे हो और एकदम से आपका जो फ़ोन है वो स्विच ऑफ हो जाता है। उसके बाद में आप उसे पावर ऑन करते हो या फिर चार्जिंग पे लगाते हो तो कोई भी रेस्पॉन्स वहाँ पर नहीं आता है। तो यहाँ पर आप एक काम कर सकते हो, उसके बाद में आप बैटरी का जो पॉइंट है, जो कनेक्शन है, उसको एक बार खोल सकते हो। उसके बाद में बैटरी को चेक कर सकते हो कि बैटरी सही है या फिर नहीं है। अगर आपके smartphone का बैटरी सही है फिर भी आपका जो smartphone है वो अचानक से जो है स्विच ऑफ हो गया है तो उस केस में 90% चांस होता है कि आपका जो smartphone है वो Software की वजह से डेड होता है। और तो वहाँ पे आप नया Software जो है रिफ्रेश कर सकते हो। रिफ्रेशिंग के बाद में आपका जो फ़ोन है वो आराम से चलने लग जाएगा। यहाँ पे दूसरा जो प्रॉब्लम है जिस वजह से जो फ़ोन है वो डेड होता है वो है चार्जिंग कनेक्टर। यहाँ पे मैक्सिमम केस में ऐसा होता है, ठीक है, मैक्सिमम से मैक्सिमम केस में ऐसा होता है कि चार्जिंग कनेक्टर की वजह से जो smartphone है वो डेड हो जाते हैं। क्योंकि यहाँ पे आप अगर एक चार्जिंग कनेक्टर को देखोगे तो चार्जिंग कनेक्टर में माइनस और प्लस का एक दो टर्मिनल होता है, दो पिन होता है, जिनकी वजह से हमारा जो smartphone है वो चार्ज हो जाता होता है और जो बैटरी है वो चार्ज होता है। तो इन केस अगर डस्ट की वजह से पानी में पानी अगर आपके चार्जिंग कनेक्टर में चला गया, वहाँ पे डस्ट है या फिर कई और वजह से आपके जो चार्जिंग कनेक्टर है वहाँ पे शॉर्ट सर्किट होता है, तो चार्जिंग कनेक्टर की वजह से जो smartphone है वो डेड हो जाता है। तो आप एक बार जो है चार्जिंग कनेक्टर को भी चेक कर सकते हो आपका अगर smartphone Dead हुआ है तो। और अगर चार्जिंग कनेक्टर में प्रॉब्लम दिख रहा है, आपको चार्जिंग कनेक्टर क्लीन नहीं दिख रहा है, तो आप जो चार्जिंग कनेक्टर है उसे चेंज कर सकते हो, आपका जो डेड प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। गाइस, यहाँ पे तीसरा जो प्रॉब्लम है वो है शॉर्ट सर्किट का प्रॉब्लम। यहाँ पे कई बार क्या होता है कि हमारा जो smartphone है वो ओवर हीटिंग करता है या फिर वहाँ पे कई सारे जो कंपोनेंट होते हैं उनमें अगर शॉर्ट सर्किट हो जाए या फिर कोई भी कंपोनेंट अगर ख़राब हो जाए तो उस केस में हमारा जो smartphone है वो डेड हो जाता है। कई बार क्या होता है ना कि हमारा जो smartphone है वो ओवर हीटिंग करने की वजह से जो कंपोनेंट होता है उसको जला देता है, उसको ख़राब कर देता है। तो उस केस में जो रिपेयरिंग करना थोड़ा सा मुश्किल यहाँ पे हो जाता है। तो आपको जो मदरबोर्ड है उसको आपको खोल के, ठीक है, आपको मदरबोर्ड को खोल के वहाँ पे एक एक कंपोनेंट को चेक करना पड़ेगा। जितना भी सारा रजिस्टर कैपेसिटर है सारी चीज़ों को एक बार चेक करने के बाद में आप जो डेड प्रॉब्लम है उसको सॉल्व कर सकते हो। बट उसके लिए आपको जो मैंने दो प्रॉब्लम बताए ना कि Software प्रॉब्लम और जो चार्जिंग कनेक्टर प्रॉब्लम, दोनों प्रॉब्लम को आपको सबसे पहले क्लियर कर देना है कि Software प्रॉब्लम भी आपके फ़ोन में ना हो और जो चार्जिंग कनेक्टर से रिलेटेड जो प्रॉब्लम है वो भी ना हो, तभी जाके आप जो मदरबोर्ड का जो शॉर्ट सर्किट प्रॉब्लम है उसको चेक कीजिएगा। और उसका जो प्रॉपर तरीका है चेक करने का वो ये है कि आप जो है मदरबोर्ड को निकाल के, फ़ोन से मदरबोर्ड को निकाल के मदरबोर्ड को आप चार्जिंग पे लगा दो, ठीक है। मदरबोर्ड को और बैटरी को चार्जिंग पे लगा दो उसी चीज़ में, और वहाँ पे आप एक एक कंपोनेंट को जो है टच करो। यहाँ पे आप एक एक कंपोनेंट को जब आप टच करोगे ना तो यहाँ पे जो भी कंपोनेंट ख़राब होगा वो जो कंपोनेंट है वो वहाँ पे हीट प्रोड्यूस करेगा और उस केस में आप पता कर सकते हो कि आपके फ़ोन का जो मदरबोर्ड है वहाँ पे कहाँ पे शॉर्ट है। गाइस अभी मैं आपको एक प्रॉब्लम जो है क्लियर करना चाहूँगा कि कई बार क्या होता है कि हमारा smartphone में जो है डेड प्रॉब्लम आ जाता है या फिर कोई और प्रॉब्लम आ जाता है और उस केस में हमें ये कन्फ्यूजन होता है कि Software प्रॉब्लम है हमारे smartphone का या फिर Hardware प्रॉब्लम है। तो इस प्रॉब्लम को चेक करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। तो उसके एक आसान सा टिप्स मैं आपको बताना चाहूँगा कि कैसे आप फ़ोन का जो Software और Hardware प्रॉब्लम है उसको चेक कर सकते हो। तो यहाँ पे सबसे पहले आप अपना फ़ोन का जो मदरबोर्ड है उसको बिल्कुल खोल लीजिए, वहाँ पे जो बैटरी टर्मिनल है उसको डिस्कनेक्ट कर दीजिए, जो कैमरा वगैरह है सब कुछ आपको खोल देना है। उसके बाद में आपको एक डेटा केबल के जरिए फ़ोन को अपने पीसी के साथ में कनेक्ट कर देना है। उसके बाद में आप कंप्यूटर के जो मैनेज सर्विस है वहाँ पे क्लिक करोगे तो वहाँ पे अगर कोई भी डिवाइस अगर शो कर रहा है तो उस केस में आपका जो फ़ोन का मदरबोर्ड है वो आपके कंप्यूटर के साथ में कनेक्ट हो चुका है। तो उस केस में आपका जो Hardware प्रॉब्लम है वो बिल्कुल भी नहीं है, वहाँ पे Software से रिलेटेड प्रॉब्लम जो है हंड्रेड परसेंट वहाँ पे ही है। अगर आपके कंप्यूटर के जो मैनेज है वहाँ पे अगर कोई भी डिवाइस शो नहीं कर रहा है, बिल्कुल कुछ भी नहीं आ रहा है, तो उस केस में आपका जो Hardware प्रॉब्लम है वो यहाँ पे हो सकता है और वहाँ पे आप जो है चेक कर सकते हो अपने Hardware चीज़ों को। अगर मदरबोर्ड जो है पीसी के साथ में कनेक्ट हो जाता है तो वहाँ पे Hardware से रिलेटेड प्रॉब्लम नहीं है, वहाँ पे Software से रिलेटेड प्रॉब्लम है। अगर वहाँ पे मदरबोर्ड जो है पीसी के साथ में कनेक्ट नहीं हो पाता है तो वहाँ पे आप Hardware चीज़ों को चेक कर सकते हो और इसी तरीके से आप Software और Hardware के बीच में जो प्रॉब्लम है उसका गैप को पता कर सकते हो और उसके बाद में आप उसे ईजिली रिपेयर कर सकते हो। तो गाइस उम्मीद है आपको पता चल चुका होगा कि Hardware software प्रॉब्लम या फिर जो मोबाइल फ़ोन डेड होता है उसका solution क्या है। फिर भी कोई भी सवाल या फिर सुझाव है इस टॉपिक के बारे में तो इस video के कमेंट में या फिर Instagram पे मुझे पर्सनली पूछ सकते हो। आज के लिए बस इतना ही guys, thank for watching, thank you.